आज हमने घर में से ही मिल जाए ऐसी दो सामगरी का इस्तमाल करके सिर्फ दो बुन तेल में टेस्टी आटे का नास्ता बनाया है यह बहुत ही टेस्टी बनता है इसे आप सुबह में सिर्फ पांच मिनिट में तयार करके सौव कर सकते हैं तो वीडियो की सुरुआत करने से पहले रेसिप आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें सेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो सुरू करते हैं टेस्टी और चटपटा आटे का नास्ता बनाना एक कप गेहूं का आटा लिया है इसे एक बावल में डाल देंगे आदा कप मीडियम खटा दही है जिसे मैंने फैट लिया है यह अंदर डाल देंगे दही मीडियम खटा होगा तो चल जाएगा बहुत एकदम ज्यादा खटा दही नहीं डाले तो ये नास्ता थोड़ा ज्यादा खटा हो जाएगा मिक्स कर लेते हैं दही को मैंने फैट के दाला है अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालके स्मूध बेटर बना लेंगे अच्छे से मिक्स करके बेटर बना लेते हैं बेटर को अच्छे से फैट के बनाना है उसमें गुटलिया नहीं रहनी चाहिए एक कप पानी डालके बेटर बनाया है दो मीडियम प्याज बारिक चॉप किया है और एक चोथाई कब हरा धन्या है हरा धन्या आपके पास नहीं है तो इसे स्किप कर सकते है अगर आपके पास बेथी के पत्ते या पालक हो तो वो भी आप बारिक चॉप करके डाल सकते है तीन चौथाई टीस्पून नमक डालेगे, एक टीस्पून में थोड़ा कम लिया है, एक टीस्पून अद्रक की पेस्ट, एक टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट, हरी मिर्च आप बारिक चॉप करके भी ले सकते हैं, अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो, एक चौथाई ट चीली फ्लेक्स यह नहीं है तो आप स्केप कर सकते हैं इसके बदले में काली मिर्ज का पाउडर भी आप डाल सकते हैं मिक्स कर लेंगे मैंने इसमें दही डाला है अगर आपके पास दही नहीं है तो आप टमाटर को भी कद्दू कस करके डाल सकते है प्याज के बदले में आप जो कोई भी वेजेटेबल डालना चाहे तो वेजेटेबल भी डाल सकते है गाजर को कद्दू कस करके डाल सकते है गोवी को भी कद्दू कस करके डाल सकते हैं आदे टीस्पून जीरा डालेंगे बेटर थोड़ा घाड़ा है तो थोड़ा सा पानी डालेंगे इतना पतला हमें बेटर रखना है 2 से 3 टेबल स्पून पानी हमने डाला है बेटर को टेस्ट करके देख लेना है अगर नमक कम है तो आप अपने हिसाब से थोड़ा डाल सकते हैं इसके उपर धकन लगा के 10 से 15 मिनिटी से रेष्ट देते हैं नॉन स्टिक तवा लेना है इसके उपर हम थोड़ा तेल लगा के ग्रीस कर लेते हैं यह नास्ता सिर्फ आप दो बुन तेल में बना सकते हैं इसमें तेल का ज्यादा यूज नहीं होता है अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा नहीं है आयन के तवे में बना रहे है तो थोड़ा तेल ज्यादा लगेगा बेटर को अच्छे से फैट लेंगे गेस की फ्लेम धीमी करके इसे इस तरह से फेला के चीला बना लेते हैं छोटा या बड़ा चीला आप अपने साइस के हिसाब से बना सकते हैं इसे धीमी आज पर ही हम कूक करते हैं आप देख सकते हैं, उपर से यह एकदम ड्राइ हो गया है, फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे और उपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे, तेल को इस तरह से स्प्रेड कर लेना है, उपर से एकदम ड्राइ हो जाए उसके बाद ही इसे पलेट ना है, दूसरी साइड पे भी मेडियम टू हाई फ्लेम पे इसे कुप करेंगे प्याज सिखने की बहुत ही अच्छी खुस्बू आती है फ्रेंड्स ये चीला जबी बनाते हैं मेडियम फ्लेम पे नीचे की साइड से भी मैंने एक से दो मिनिट इसे कुप कर लिया है बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम चीजों से बन जाए ऐसा टेस्टी नास्ता तयार है आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें रेसिप्य आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बोक्स में लिख के जरूर बताए तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ में